जय हिंद एवरीवन। तो आज एक बहुत ही मज़ेदार क्यूरोसिटी के सा, साथ मैं आपके सामने आया हूँ। That is कि भैया जो हमारी रेनबो होती है वो क्यों सर्कुलर बनती है और हमेशा हमें Semi-Circular ही क्यों दिखती है? क्या वो Semi-Circular होती ही है या फिर हमें Semi-Circular ही दिखती है? अगर भाई आपके भी मन में ऐसी ही सिमिलर क्यूरोसिटीज़ हो तो उनको अभी कमेंट करो ताकि आपको भी नॉलेज मिले और आपके जो जूनियर्स हैं उनको भी धीरे धीरे अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं भाई। लेकिन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें जो ज़रूरी हैं रेनबो के फॉर्मेशन के लिए वो पहले समझ लेते हैं। पहली चीज़ क्या है भाई, आपकी जो सीज़न होना चाहिए वो या तो रेनी डे वाला सीज़न होना चाहिए या तो आपकी एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन भाई ये क्यों है, है ना, क्योंकि वाटर ड्रॉपलेट्स का होना बहुत ही ज़रूरी है हमारे जो एटमॉस्फेयर है उसमें, because जो लाइट रे, सन की लाइट रे आती है ड्यू टू रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, सारी कॉम्बिनेशन होती है प्रोसेस, वो धीरे धीरे समझ में आएगा आगे कितने प्रोसेस होते हैं कितने। जब लाइट रे आएगी उसमें रिफ्लेक्ट करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी, डिस्पर्शन होगा लाइट का, उसके बाद ही आपको क्या दिखती है, रेनबो दिखती है। ठीक है, डिस्पर्शन आप लाइट वाले चैप्टर में पढ़ोगे आगे, ठीक है, अगर नहीं पढ़े हो तो, अगर पढ़े हो तो बहुत ही अच्छी बात है भाई, समझ जाओगे ऑलरेडी कि क्यों डिस्पर्शन होता है। ठीक है, अब चलो ध्यान से समझो भाई कि अब लाइट रे आपकी मान लो सन से जब आती है, यहाँ पे आपका क्या था, सन था, ठीक है, यहाँ पे क्या था आपका, सन था। ये सन क्या करता है आपका, लाइट रे यहाँ से इमिट करता है। ठीक है, ये आपका एटमॉस्फेयर में एक किसी एक ड्रॉपलेट की बात कर रहे हो, कौन सी ड्रॉपलेट है भाई, वाटर ड्रॉपलेट है, ये आपकी कोई एक वाटर ड्रॉपलेट है। ठीक है, वाटर ड्रॉपलेट इसकी बात कर रहे हैं हम, एक के थ्रू फिनोमिना पहले समझेंगे, उसके बाद समझेंगे कि कितने नंबर ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स हमारी एयर में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे उनको समझेंगे। तो पहली चीज कि एक वाटर ड्रॉपलेट के कारण समझ रहे हैं हम, तो सन ये हमारा भाई, सन क्या करेगा, लाइट रे यहां से एमिट करेगा, ये तो क्लियर बात है। अब सन जब लाइट रे एमिट करा, फर्स्ट सरफेस पे क्या होगी आपकी, जब वाटर ड्रॉपलेट, ये देखो क्या था, वाटर है भाई, एयर के मुकाबले ये क्या होगा, डेंसर होगा, ये तो क्लियर है ना, ये क्या होगा, डेंसर होगा, और ये क्या होगा, रेयरर होगा, ये वाला कहानी क्लियर है भाई। अब पहले पॉइंट, इस पॉइंट को मान लेते हैं पहला वाला पॉइंट, और हमने पढ़ा था रिफ्रैक्शन में कि जब किसी एक लाइट रे दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, तो कुछ रिफ्लेक्शन और कुछ रिफ्रैक्शन दोनों होता है, दोनों चीजें होती हैं, बट हमें जिसकी जरूरत है वो भी क्या है, रिफ्रैक्शन। ठीक है, कुछ नंबर इंटेंसिटी ऑफ लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्ट भी कर जाती है, तो वो भी हमें निग्लेक्ट करके चलना है because उसकी जरूरत नहीं है हमें। ठीक है, तो ध्यान से समझो, अगर इसके फिनोमिना की बात करें, ये अपना क्या है, सेंटर है, तो अगर इस पॉइंट पे नॉर्मल खींचना है तो भाई रेडियस वाला लाइन अगर खींच दोगे तो यही तो नॉर्मल होगा, बिल्कुल यही नॉर्मल होगा, लाइन थोड़ी सीधी नहीं है, कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये तो रही अपनी भाई क्या, नॉर्मल। अब इस सरफेस पे ये रहा इंसिडेंट रे, आपको पता है जब rarer to denser light ray जाती है तो टुवर्ड्स द नॉर्मल जाती है क्या, बिल्कुल टुवर्ड्स द नॉर्मल जाती है। एक्चुअल लाइट का पाथ ये था, बट वो दब गई कुछ नॉर्मल की तरफ। पहली कहानी, पहली कहानी क्या, लाइट रे आई थी सन से, ड्रॉपलेट पे इंसिडेंट हुई, वहां पे क्या हुआ, रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन दोनों, बट जो हमारे यूजफुल का काम है, एक क्या होगा भाई, अगर ये आई है तो यहां से एक रिफ्लेक्ट भी करेगी, दैट इज आर, और I is equal to R होना चाहिए, बट वो हमारे लिए यूजफुल नहीं क्योंकि हमारे वो काम नहीं आने वाला। काम ये लाइट रे आएगी जो क्या हुई है, रिफ्रैक्ट हुई है। अब इस केस में भी क्या करोगे भाई, आपके पास यहाँ पे अगर आप नॉर्मल खींचना है इस पॉइंट पे तो रेडियस वाली लाइन खींचोगे क्या, बिल्कुल रेडियस वाली लाइन खींचोगे। अब यहाँ पे भी दो फिनोमिना होगा, कौन कौन सा आपका, एक तो होगा रिफ्लेक्शन, एक क्या होगा रिफ्रैक्शन, ठीक है। तो जो रिफ्रैक्शन वाला है वो यहाँ पे वो वेस्ट है आपके लिए, ध्यान से समझना क्यों वेस्ट है वो भी बताऊंगा बाद में, ठीक है। अगर ये एंगल आई था, ठीक है, तो यहाँ पे एंगल आर आना चाहिए, दैट इज ये एंगल आर, ठीक है ना, एंगल आर आना चाहिए ना, एंगल आर आना चाहिए। I is equal to R, यही क्या है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन का, रिफ्लेक्शन का पहला लॉ है भाई कि angle of incidence must be equal to angle of reflection, तो वो फॉलो करेगा। अगर आप बोलोगे रिफ्रैक्शन तो ये कुछ यहाँ जा रही थी, इस लाइट रे को फॉलो करना चाहिए था, क्योंकि डेंसर टू रेयरर जब जाएगा, डेंसर टू रेयरर जाएगा तो वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगी लाइट रे, तो ये अवे हो गई। अब यहाँ पे भी सेम केस कि भैया जो तीसरी वाली सरफेस है यहाँ पे भी आप नॉर्मल खींच दिए, ये नॉर्मल रही आपकी। जो ये लाइट रे आप खींच रहे हो ये नॉर्मल है, इस बात का जरूर ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या है, डेंसर है, ये रेयरर है, ये लाइट रे का पाथ था, ये होनी चाहिए थी लाइट रे, तो क्या यहीं जाएगी? नहीं, ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगी क्या? बिल्कुल। क्यों? क्योंकि डेंसर टू रेयरर आप आ रहे हो, ठीक है, डेंसर टू रेयरर आप आ रहे हो। थोड़ा सा डायग्राम आप समझ लेना बाद में, ठीक है ना। ये पैरेलल लग रहा है बट एक्चुअली ये पैरेलल होगा नहीं, ठीक है, एक्चुअल में वो पैरेलल नहीं होगा, उसको बाद में आप क्लियर कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे अब क्या होता है भाई, हमारी आंख होती है जहां से हम देखते हैं लाइट रे को, समझते हैं, ठीक है, लाइट रे को समझते हैं। अब देखो ये रहा फिनोमिना एक वाटर ड्रॉपलेट से, बट एटमॉस्फेयर में क्या एक ही वाटर ड्रॉपलेट है? नहीं, नंबर ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, क्योंकि रेनी सीजन है भाई, हर जगह वाटर ड्रॉपलेट्स क्या होते हैं, एब्जॉर्ब हुए रहते हैं, रुके हुए रहते हैं, नमी रहती है हवा में, तो ऐसे नंबर ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स पड़े रहते हैं। तो ये रिफ्लेक्शन सिर्फ एक वाटर ड्रॉपलेट में नहीं होता है, ये नंबर ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स में होता है भाई, ठीक है। तो ऐसी प्रोसेस होती रहती है। अब कुछ कंडीशंस होती हैं जो कि हमें समझनी होगी। यहाँ पे पहली कंडीशन क्या कि जो सन है वो क्या होना चाहिए, बिहाइंड अस होना चाहिए। पहली कंडीशन किसके लिए, रेनबो फॉर्मेशन के लिए कि बिहाइंड होना चाहिए, हमारे यहाँ आंख है तो सन हमारे पीछे होना चाहिए। दूसरी चीज कि जो ये लाइट रे इंसिडेंट हुई है और ये जो लाइट रे यहाँ पे अगर मान लेते हैं सर्कल है, ठीक है, ये लाइट रे मान लो यहाँ पे गई और ये कुछ बाहर निकल के आई और ये क्या है हमारी आंख है, तो इसके बीच का जो एंगल होना चाहिए थीटा, वो थीटा क्या होना चाहिए, must be lie between 40 to 42 degree, ठीक है, ये कंपलसरी है, बस इतनी बात क्लियर होनी चाहिए, ये कंपलसरी है, ठीक है। दो कंडीशन होनी चाहिए, पहली क्या कि सन आपके पीछे होना चाहिए, दूसरी कंडीशन कि जो इंसिडेंस लाइट है और जो रिफ्रैक्टेड लाइट है दोनों के बीच का एंगल क्या होना चाहिए, लाई बिटवीन 40 टू 42 डिग्री, तभी हमको ये चीजें दिखती हैं, तभी आपको क्या दिखता है रेनबो, अदरवाइज नहीं दिखता है, है ना। ऐसा नहीं कि बरसात रोज नहीं होती, बरसात रोज होती है, बट दिखता क्यों नहीं, क्योंकि ये दोनों कंडीशन फॉलो अगर नहीं होगी तो नहीं दिखेगा आपको, ठीक है। रेनबो अगर नहीं दिख रहा है मतलब दोनों में से कोई एक कंडीशन नहीं फॉलो हो रही होगी। अब आप जबरदस्ती करोगे नहीं मुझे सन पीछे मुझे देखना ही है, तो आपको ये वाली कंडीशन जरूर करनी होगी। बट एक कंडीशन और कि ये प्रोसेस हो जरूर रहा हो, ठीक है, ये प्रोसेस हो जरूर रहा हो, ठीक है ना। तो ये एक प्रोसेस होता है क्या, आपका वाटर ड्रॉपलेट से लाइट रे रिफ्लेक्ट करती है, रिफ्लेक्ट करती है, उसके बाद आपके आंखों तक पहुंचती है। और देखो सबके लिए अलग अलग होता है, कोई ऊपर होता है कोई नीचे होता है, सबके लिए अलग अलग एंगल होता है, तो इंटेंसिटी सबके लिए अलग अलग दिखती है। आप जब देखोगे इंटेंसिटी, अब दिखा देता हूं आपको दिखेगा कैसा। देखो एक्चुअली ऐसा दिखता है, ये क्या है आपका, यहाँ पे सन है, सन से लाइट रे गई, यहाँ से इंसिडेंट हुई। अब देखो डिस्पर्सन वाले में समझोगे तुम कि विबग्योर होता है ना, ये विबग्योर, विबग्योर है ना, विबग्योर आपको पता है कि रेड की जो वेवलेंथ होती है वो ज़्यादा होती है रेड के लिए, तो मैक्सिमम जो 42 वाला एंगल बनेगा वो रेड के लिए ही हम लेते हैं, और 40 क्या लेते हैं वॉयलेट के लिए। तो वॉयलेट से रेड के लिए 40 टू 42 डिग्री एंगल हम लेते हैं कि जो सन लाइट रे आ रही है, जो इंसिडेंट हो रही है और जो वापस रिफ्रैक्टेड, रिफ्रैक्ट यहाँ पे क्या हो रही है, रिफ्रैक्ट यहाँ पे रिफ्लेक्शन, पहला रिफ्रैक्शन, दूसरा रिफ्लेक्शन, तीसरा क्या है फिर से रिफ्रैक्शन। तो रिफ्रैक्शन होने के बाद जो दोनों के बीच का एंगल है, हम पीछे फर्दर एक्सटेंड करके देख रहे हैं, वो क्या हो रहा है 42 डिग्री बन रहा है, ठीक है। तो एंगल क्या होना चाहिए 42 डिग्री या फिर 40 टू 40 डिग्री 2 डिग्री ही होना चाहिए, वो कंपलसरी। अब ये क्यों होता है dispersion due to medium change, ठीक है। आप देखोगे ये प्रिज्म वाली कंडीशन आप जब पढ़ोगे आगे कि वाटर ड्रॉपलेट्स भी ऐसा ही कुछ दिखती है, तो यहाँ से क्या होता है डिस्पर्सन। बट अब कुछ बच्चे बोलेंगे भैया ग्लास में भी तो मीडियम चेंज होता है, बट आप एक और लॉ पढ़ोगे न्यूटन साहब का, उन्होंने क्या करा था, सेम अपोजिट प्रिज्म रख दिया था यहाँ पे, तो जो ये वाला क्या करता है डिस्पर्स करता है, वो क्या करता है कन्वर्ज कर देता है, दोनों लाइट रे फिर से व्हाइट निकल जाती है। आगे अभी पढ़ोगे आप ह्यूमन आई वाले चैप्टर में, ठीक है, तो उसके लिए रिलैक्स हो जाओ सारे लोग, ठीक है। अब देखो, अब हमें सर्कुलर ही क्यों दिखती है, हमें सर्कुलर ही क्यों दिखती है। अब एक प्लेन ले लो, ध्यान से समझना, एक प्लेन लेते हैं कोई सर्कुलर प्लेन, ये वाली, एक प्लेन की तरह लेना, प्लेट की तरह लेना, ध्यान से समझना, प्लेट की तरह। हमें यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, यहाँ से मैं देख रहा हूँ, ठीक है। अब इस प्लेट के जो सरकमफ्रेंस पे जितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे, ये कोन की तरह फील लेना, ये कोन की तरह, ठीक है, ये कोन की तरह कुछ बन रहा है। ये क्या है, सर्कुलर कोन लेना, कोन, कोन का जो एक बाहर वाला एरिया है, एक एरिया ले लेना, एक प्लेन ले लेना बाहर वाला, उस पर देखना जितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे, ठीक है, वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे वो हर जगह क्या बनाएंगे आपका 40 टू 42 डिग्री ही बनाएंगे। वो सिर्फ एक प्लेन के लिए होगा। जो कोन का एक बाहरी वाला सरफेस अगर आप लेते हो, कोन का बाहर वाला सरफेस, तो आपको दिख जाएगा कि उस एरिया पे कितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे वो सारे क्या बनाएंगे, 40 टू 42 डिग्री ही बनाएंगे। यहाँ पे जैसे देख ले रहे हो, ये क्या है, कोन की तरह लो, ये कोन है, ठीक है। अब फुल कोन भी ले सकते हो, ये फुल कोन ले लो, ये फुल कोन है। अब आंख यहाँ पे देख रही है तो ये देखो सनलाइट रे आ रही है, उसके बीच के किसी भी पॉइंट पे ले लोगे, ये एक वाटर ड्रॉपलेट, ये एक वाटर ड्रॉपलेट, ये एक वाटर ड्रॉपलेट, ये एक वाटर ड्रॉपलेट। तो एक प्लेन में जितने भी सर्कुलर, सर्कुलर फॉर्म में जितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स लाई करेंगे वो सारे क्या करते हैं, 40 टू 42 डिग्री एंगल बनाते हैं सनलाइट से, इंसिडेंट लाइट से और रिफ्लेक्टेड लाइट से, ठीक है। तो जो हमें रीज़न दिखता है कि Semi-Circular दिख रही है, वो रीज़न ये कि जितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स उस सेमी सर्कल पर लाई करते हैं उनके बीच का एंगल क्या होता है, 42 टू 40, 40 टू 42 डिग्री ही होता है। ऐसा नहीं कि वाटर ड्रॉपलेट्स यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, हर जगह होता है एटमॉस्फेयर में, बट सिर्फ वहीं से रिफ्लेक्ट होकर लाइट हमें दिखती है जहां से 40 टू 42 डिग्री एंगल बन रहा होता है, ठीक है, क्लियर। अब क्या भैया फुल सर्कुलर होती है या Semi-Circular? तो यहाँ पे देखो ये आंख अगर दिख रही है तुम्हें, लाइट रे अगर पैरेलल आ रही है, ठीक है, ये पैरेलल तो होगी नहीं मुझे जहां तक लग रहा है, पैरेलल आ रही है सनलाइट रे यहाँ से सन, ठीक है, पीछे है आपके सन। अब यहाँ पे जितने भी एंगल ये बनेंगे आप पूरा एरिया कवर करके फील करके देखना, एक बार कोन लेके देखना, और बीच में जो लाइन जाती है ये वर्टेक्स वाली लाइन, ये वर्टेक्स आपका, ये वाली लाइन जो जाती है मिड में, ठीक है, मिड में। अब इस लाइन से आप कहीं पे भी देखोगे पूरे कोन पे कहीं पे भी एक वाटर ड्रॉपलेट अगर लेके देखोगे तो एंगल आपको बराबर मिलेगा, और वो एंगल यहाँ पे क्या होगा, हर केस में इसी रेंज में होगा। हर केस में अगर ये एंगल बन रहा है तभी आपकी रेनबो की फॉर्मेशन होगी, नहीं तो नहीं होने वाली, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, सर्कुलर फुल। अब हमें क्यों हाफ दिखता है, बाकी हाफ क्या होता है हमारी विजिबिलिटी के नीचे चला जाता है। आप दूर पे देखते हो जो हाफ ऊपर वाली चीजें हैं वो तो दिखती है आपको, नीचे वाली चीजें नहीं दिखती। बट आप जब एरोप्लेन से चीजें देखोगे तो वो फुल सर्कुलर दिखती हैं, ठीक है। ये नेचुरली देखा भी गया है भाई कि फुल सर्कुलर दिखती है। तो I hope आपको सारी चीजें इसमें क्लियर हो गई होंगी यार, ठीक है। तो ऐसे ही यार आप अगर मन में आपकी कोई भी क्यूरोसिटी है छोटी छोटी कमेंट किया करो, जो फील समझाने वाली है।